नमस्कार दोस्तों तो बहुत बड़ी खुशखबरी आ सकती है आने वाले टाइम में और उसका असर दिखना अब शुरू होने वाला है। NIFTY50 में एंट्री प्लस 12,500 करोड़ की INVESTMENT आ सकती है आने वाले दिनों में। क्यों कह रहा हूँ मैं ये बड़ी बात, और इसका असर आपको इसकी डिलीवरी परसेंटेज में भी दिखना शुरू हो गया है धीरे धीरे। आपसे माल बिकवा बिकवा के अब खरीदना भी शुरू कर दिया गया है। देखिए कोई गारंटी नहीं है, बट ये मैं कह रहा हूँ आपको, आपको आंकड़ों में दिखेगा। देखिए इकतीस अक्टूबर से क्या होना शुरू है, तैंतीस परसेंट, तीस परसेंट के अराउंड डिलीवरी परसेंटेज थी पूरे महीने पिछले। नवंबर आते आते अड़तीस, इकतालीस, चालीस, बयालीस लगातार बढ़ती जा रही है डिलीवरी परसेंटेज। म्यूचुअल फंड्स को आइडिया होता है, बड़े इन्वेस्टर्स को आइडिया होता है कि कुछ ऐसा हो सकता है आने वाले टाइम में, और ऐसी बात अब निकल निकल के भी आनी शुरू हो गई है। एक्चुअली में क्या होना है, पच्चीस नवंबर डेट याद रखिएगा, पच्चीस नवंबर को बहुत बड़ा दिन होने वाला है और उसी दिन बड़े फैसले भी आ सकते हैं, जिसके बाद ये हो सकता है जो एच डी एफ सी का मर्जर है उसके बाद करीबन करीबन एक वन पॉइंट फाइव बिलियन डॉलर का एग्जिस्टेंस मतलब आउटफ्लो होने वाला है। उसमें से उसका अमाउंट होता है बारह हज़ार पाँच सौ करोड़ के करीब करीब। अगर इतना बड़े अमाउंट का आउटफ्लो होगा तो कहीं इनफ्लो होगा जो NIFTY50 में एंट्री करेगी, और उसके लिए आउटफ्लो की जो डेट की गई है मतलब डिसाइड की है मर्जर की, वो नवंबर पच्चीस है, सबको पता है। तो देखिए नवंबर पच्चीस डिसीजन लिया जाएगा, मर्जर का प्रपोजल है ही, सबको पता है, वो अप्रूव तो होना ही है, वो अगले क्वार्टर तक होना है या अभी तक होना है, और मोस्ट प्रोबेबली कहा जा रहा है कि पच्चीस नवंबर को मर्जर का अप्रूवल मिल जाएगा। अब तीन कंपनीज है फ्रंट रनर में, पिडिलाइट, अंबुजा सीमेंट और Tata Power, इनमें से किसी को भी मिल सकता है NIFTY50 में एंट्री, बट हाँ कौन सी हो सकती है अभी तक डिसाइडेड नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा कि हो जाएगा, बट थर्टी थ्री परसेंट चांसेस फिर भी हैं, और ये थर्टी थ्री परसेंट चार्जेस अगर सच हो गए तो मान के चलिए तीन सौ पार कर देगा पंद्रह दिसंबर तक। बट हाँ ये चांसेस ट्रू होने चाहिए उसके लिए। लॉन्ग टर्म के लिए वैसे भी मैं बता चुका हूँ पाँच साल के लिए बहुत शानदार स्टॉक है, तो स्टडी कीजिएगा, उसके लिए बहुत अच्छी वीडियोस मैंने बनाई हैं। तो उसके अलावा भी बहुत अच्छे स्टॉक्स हैं, और अडानी स्टॉक पे एक पे प्रॉब्लम है, वो ध्यान रखिएगा, उस पर वीडियो ज़रूर आएगा।